हमारी आंखों के सामने वंचित वर्ग के कई बच्चों की तस्वीरें आती हैं, जिनमें बच्चों को बाल मजदूरी करते हुए भी हम देखते हैं। आर्थिक समस्याओं से जूझते बच्चे अपनी पारिवारिक स्थिति से जीत नहीं पाते और पढ़ाई छोड़कर काम करने में जुट जाते हैं। ऐसे दिहाड़ी मजदूरी करने वाले लोगों के गरीब वंचित वर्ग के बच्चों के लिए ये शिक्षक मसीहा साबित हो रहा है। शिक्षकों के लिए कहा जाता है कि शिक्षक स्वयं जलकर बच्चों का जीवन शिक्षा से रोशन करता है। करनाल के Jaykaran Shastri ने इस बात को सही साबित कर दिखाया है। दरअसल Jaykaran Shastri करनाल के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय जानी में संस्कृत अध्यापक के पद पर कार्यरत हैं और जयकरण हमारी संस्था उम्मीद पाठशाला के द्वारा शाम चार बजकर पंद्रह मिनट से छह बजे तक गरीब बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करते हैं, जिसमें लगभग अस्सी बच्चे शिक्षा ग्रहण करते हैं। तो वही शिक्षक जो इन बच्चों के जीवन में शिक्षा की जोत जला रहे हैं, जयकरण हमारे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए जुड़ गए हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आप आपका khabarfast पर और बहुत बहुत आपको इस बात के लिए बधाई कि आपने ये बीड़ा जो है बच्चों के लिए उठाया है, ऐसे बच्चों के लिए जो वंचित वर्ग से ताल्लुक रखते हैं और जिनके पास इतने संसाधन नहीं है, जो कैपेबल नहीं है शिक्षा प्राप्त करने के लिए, लेकिन आप उन तमाम अड़चनों को दूर करके उन्हें उस मंजिल तक पहुंचाने में एक कह सकते हैं कि गाइड की भूमिका निभा रहे हैं। सबसे पहले यही जानना चाहूंगी आपसे कि ये जो शुरुआत है आपने कहाँ से की, ये ख्याल मन में कैसे आपके घर कर गया?
ये आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
जब कोरोना के समय में सभी स्कूल बंद थे
हम्म।
तो मन में विचार आया कि जो अमीर व्यक्ति है वो तो अपने बच्चों को ट्यूशन भेज देते हैं
जी।
और पढ़े लिखे लोग हैं वो अपने आप खुद बच्चों को पढ़ा लेते हैं,
हम्म।
लेकिन जो माँ बाप अनपढ़ है और गरीब है उनके बच्चों का क्या हाल होगा।
हम्म।
तो ये सोचकर ही हमने ऐसे बच्चों को ढूंढा जो गरीब है, जो कि झोपड़ी में गए और वहां दो चार बच्चों से ही हमने पढ़ाना शुरू किया, क्योंकि उन बच्चों को पढ़ाना और उनके माँ बाप को इसके लिए राजी करना बहुत मुश्किल काम था।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद घर से ही उनके लिए कॉपी किताबें वगैरह लेकर जाता था, बेडशीट वगैरह उनको जिन पर वो बैठते थे, दो चार चार्ट लिए और उनकी झुग्गी झोपड़ी पर ही कील लगा के उन बच्चों को पढ़ाने का काम शुरू किया।
जी। तो शुरुआत जो है आपने दो से चार बच्चों से की, आज अस्सी बच्चे आपके पास जो है वो पढ़ रहे हैं।
धीरे धीरे
आ, जैसे आपने कहा कि माँ बाप को भी समझाना पड़ता था, आखिर ये सारी दिक्कतें क्यों पेश आई माँ बाप को कन्विंस करने में, जबकि आप सभी चीज़ें जो है उपलब्ध कराने की बात भी कर रहे थे कि बच्चों की शिक्षा के लिए जो चीज़ें भी ज़रूरी होंगी वो आप उन्हें देंगे।
देखिए, उनके माँ बाप को शिक्षा के महत्व का नहीं पता था।
हम्म।
वो तो ऐसे बच्चे हैं या उनके माँ बाप भी ऐसे हैं जो कूड़ा बीनने का काम करते हैं या भीख मांगते हैं, तो उनको समझाना थोड़ा मुश्किल काम था।
हम्म।
लेकिन धीरे धीरे जब हर रोज उनके बीच में जाने लगा मैं, तो उनको ये हुआ भी ये हमारे बच्चों के लिए कुछ अच्छा काम करेंगे, तो उन्होंने अपने बच्चे हमारे पास भेजने शुरू कर दिए।
जी।
और फिर उसके बाद जब काफी बच्चे बढ़ते चले गए तो घर में भी मेरी पत्नी ने, बच्चों ने मेरा सहयोग करना शुरू किया और वो भी मेरे साथ जाके उन बच्चों को पढ़ाने का काम करने लगे।
जी। तो अभी आपकी पत्नी और आप जो है इस काम में जुटे हुए हैं बच्चों को शिक्षा देने के लिए, या फिर आपके साथ जो है और भी लोग इस कार्य के लिए आगे आए हैं और अब उस मुहिम से जुड़ गए हैं जिस मुहिम की आपने अकेले शुरुआत की थी?
अब काफी लोग हमारी इस मुहिम में हमारा साथ दे रहे हैं।
जी।
वहाँ के जो लोकल मीडिया है और आपके चैनल के भी जो पत्रकार है, उन्होंने भी उसमें हमारा पूरा सहयोग किया।
हम्म। हम्म।
हमारी इस मुहिम को उन्होंने प्रशासन तक पहुंचाया और अनेक समाज सेवियों को हमारे साथ जोड़ने का काम किया।
जी। हम्म।
उसके बाद अनेक समाज सेवी संस्थाएं हमारे साथ जुड़कर इन बच्चों का सहयोग कर रही है और लगभग अब आठ दस अध्यापक इस मुहिम में हमारे साथ जुड़ चुके हैं और हमारी उम्मीद पाठशाला के नाम से दो पाठशालाएं करनाल शहर में चल रही है।
तो ये जो पाठशाला आप चला रहे हैं, क्या यहाँ पर आप बच्चों को सिर्फ जैसे आ, आ, प्ले स्कूल में बच्चों को पढ़ाया जाता था या फिर आंगनबाड़ियों में बच्चों को जैसे अक्षर ज्ञान दिया जाता था उसी तरीके से आप चला रहे हैं, या फिर आ, जैसे आ, ये कहीं से आपने रजिस्टर्ड भी करवा लिया है इसको, या स्कूल में एडमिशन में भी आप ऐसे बच्चों की मदद कर रहे हैं जो आपके पास पढ़ने आते हैं?
देखिए, हमारे पास पहले तो हमने उन बच्चों को शुरू किया था जो स्कूल में जाते हैं, फिर उन बच्चों को पढ़ाना शुरू किया था।
जी। हम्म।
लेकिन जब हमने सर्वे किया तो ऐसे सैकड़ों बच्चे निकल के आए सामने जो कभी स्कूल गए ही नहीं या जिन्होंने स्कूल जाकर बीच में ही अपनी पढ़ाई छोड़ दी है, जो ड्रॉप आउट होते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो उसके बाद प्रशासन से मिलके, जिला शिक्षा अधिकारी महोदय से मिलकर हमने उन बच्चों को स्कूल में भेजने का काम शुरू किया।
हम्म।
तो हमारी संस्था का यही प्रयास है कि जो बच्चे स्कूल नहीं जाते या किसी कारणवश बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं, ऐसे बच्चों को ढूंढकर उनका पास के सरकारी स्कूल में एडमिशन कराना, ताकि उनकी पढ़ाई सुचारू रूप से चल सके।
जी। हम्म
क्योंकि हम तो केवल दो घंटे ही उनको पढ़ाते हैं, तो वो सुबह स्कूल में जाएंगे और उसके बाद हमारे पास पढ़ेंगे तो उनकी पढ़ाई सुचारू रूप से चल सकेगी।
जी बिल्कुल बिल्कुल, एक आप पथ प्रदर्शक की भूमिका जो है वो यहाँ अदा कर रहे हैं।
तो
बच्चे अपनी मंजिल तक पहुंच जाए, शिक्षा का ज्ञान वो लेकर के, और यही हम उम्मीद आपसे करते हैं कि आप इस मुहिम को ऐसे ही आगे बढ़ाते रहें और ये काफिला आगे यूं ही बढ़ता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया Jaykaran Shastri जी हमारे साथ इस बातचीत।